अमीर खान और सुनाली बेंद्रे स्टारर फिल्म सर्फरोष को 25 साल पूरे हो चुके हैं इस खुशी में फिल्म के स्पेशल स्क्रिनिंग रखी गई जिसमें सर्फरोष के मेकर्स एंड एक्टर्स शामिलु में स्टार्स को एक बार फिर साथ में स्क्रीन पर देखते हुए फैंस को सुनाली बेंद्रे और अमीर खान की एवर ग्रीन जोडी की याद आ गई फिल्म के गाने हो या फिर स्टार्स के अक्टिंग 25 साल बाद भी ओडियन्स इस आइकोनिक फिल्म को भूल नहीं पाए है सर्फरोष के रिलीज के 25 साल पूरे होने के मौके पर एक्टर ने फैंस को बड़ा तौफा दिया है अमीर खाने मीडिया से बात चीत में कहा मेरा ये कहना है कि सर्फरोष टू बननी चाहिए हम सही कहानी की तलाश में है इस मौके पर आमीर खाने सर्फरोष फिल्म से जुड़ी यादे शेयर करते हुए बातों बातों में इशारा कर दिया कि वो जल्द इस फिल्म के सीकुल पर काम कर सकते हैं आमीर खाने क्या कहा खुद इन से ही सुनिये आपस जाना चाहराँ, 25 साल पुरे होगा है कितनी पुराणी दाज़े आदे आज भी आप वैसे तिटन भाईन है एचली 25 साल हो गया है मुझे वो फिलिंग नहीं आ रही है कि इतना टाइम हो गया है तो जब हम सोचते हैं मेरे मेरे जहन में बहुत लगते हैं लेकिन लूजह लगे रहा है कल की बात हैं अभी तो दो साल चार साल पहले रिलिज़ है है ऐसे मुझे फिलिंग आ रही है वो फिल्म अभी भी मेरे जहन में बहुत फ्रेश है और ऐसा लगता नहीं कि पच्ची साल हो गए अरे अच्छा सवाल पूछा आपने मैं तो कही सालों से जॉन को बोल रहा हूं कि सर्फरोश टू बननी चाहिए और जिस मोड पे हमने फिल् करूँगा तो देखते हैं मुझे भी उम्मीद है कि सर्फरोश टू बने बता दे कि आमीर खान किस बयान से लोग यह अंदाजा लगा रहे हैं कि वह जल्दी इस मूवी पर काम करना शुरू कर सकते हैं बॉलिवड स्टार आमीर खान काफी समय से बड़े परदे से दूर च बताते चले कि बॉलिवड स्टार आमीर खान जल्दी फिल्म सितारे जमीन पर में नजर आने वाले हैं इस मूवी में वो लीड रोल प्ले करेंगे फैंस को इस फिल्म का बेस सबरी से इंतजार है इसी बीच फिल्म सर्फरोश के दूसरे पार्ट को लेकर मिले हिंट पर फै ग्रुजनेशन दिझितल